हेलो गाइस, मैं हुसैन और आज अपन देखने वाले भाई एक ऐसी इंडस्ट्री जिसने सिखाया है कि बेसिक टेक्नोलॉजीज़ को भी यूज़ करके सिंप्लिसिटी के साथ भी आप जो है ऐसे प्रोडक्ट बिल्ड कर सकते हैं जो आज से सौ साल बाद भी जो है लोग भाई ढूंढते रह जाएंगे, उसकी डिमांड बनी रहेगी। जी गाइस, आपने टोक्यो ड्रिफ्ट मूवी तो देखी होगी, फास्ट एंड फ्यूरियस की one of the lovable and favourite franchise में से एक है। वो जो कल्चर उसमें दिखाया गया था ना, वो japanese cars का, वो आज अपन देखने वाले हैं भाई कैसे जो है जापानीज़ इंडस्ट्री जो है कम्प्लीटली रूल करती थी एक टाइम पे, और आज भी बहुत बड़े बड़े ऑटो मेकर्स जो है मार्केट में बने हुए हैं। तो जी हाँ गाइस, आज अपन देखने वाले हैं भाई ऑटोमोटिव इंडस्ट्रीज इन जापान। तो भाई आगे बढ़ने से पहले कुछ मैं आपको ऐसे प्रोडक्ट्स या ऐसे ब्रांड्स दिखाने वाला हूँ जिसमें से आपको जो है कुछ अपनी ड्रीम कार्स भी देखने को मिल सकती है। तो स्टार्ट करते हैं भाई toyota से। toyota को कौन नहीं जाता, वर्ल्ड वाइड अपनी रिलायबिलिटी के लिए फेमस है और नाइन्टीज़ में इन्हें स्टार्ट कर दिया था कार को ओवर बिल्ड करना। ओवर बिल्ड मतलब जैसे कार की लाइफ कोई कंपनी डिसाइड करती है प्रोडक्शन से पहले कि हम लगभग इसको ट्वेंटी ईयर्स की जो है लाइफ देना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे toyota क्या करती थी, इसको थर्टी टू फोर्टी ईयर के जो है एक्स्ट्रा आपको जो है ईयर्स देती थी और ओवर बिल्ड करती थी, और उसका जो बेनिफिट आज उनको देखने को मिल रहा है। आज जो है वर्ल्ड वाइड इनकी कार सबसे ज़्यादा रिलायबल मानी जाती है। इंडिया में ही आप देख लीजिए, क्वालिस के ज़माने से चले आ रही है भाई, और अभी भी आप जो है क्वालिस को रोड्स पे देख सकते हैं, लाखों किलोमीटर रन कर चुकी है। इस सेम यूनिवर्स के साथ भी हुआ और सेम करेंटली फॉर्च्यूनर के साथ भी हो रहा है। और इनके कुछ जो है भाई मेन प्रोडक्ट्स में से एक है इनकी लैंड क्रूजर जो एसयूवीज है, या toyota की आप सुप्रास देख सकते हैं जो प्रीमियम सीरीज है, lexus जहाँ पे प्रीमियम प्रोडक्ट्स जो है प्रोवाइड करते हैं। और इनका ट्रस्ट इस लेवल का है, अगर आप जो है सर्च करेंगे कि सबसे ज़्यादा सेल होने वाला कौन सा व्हीकल है तो भाई वो भी toyota की तरफ से है, toyota कोरोला। 2021 तक ये जो है 37.5 मिलियन यूनिट्स जो है बेच चुके थे, जो कि सबसे बड़ी सेल है किसी भी पर्सनल कार की। नेक्स्ट ब्रांड है भाई, आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, ये भी अपने रिलायबिलिटी के लिए फेमस है। जी हाँ गाइस, Honda। Honda को कौन नहीं जानता, Honda अपने जो है पेट्रोल इंजन्स के लिए फेमस है। और नेक्स्ट थिंग जस्ट इसके रिवर्स वो करते हैं। जी हाँ गाइस, अगर आप जो Honda को स्टॉक इंजन्स के साथ चलाते हैं तो आपको काफ़ी रिफाइंड, काफ़ी प्रीमियम, सालों साल एक जैसी चलती है। लेकिन इसमें अगर आप जो है मॉडिफिकेशंस करने जाते हैं तो जितनी ही साइलेंट ये व्हीकल होता है उतना ही लाउड हो जाता है एग्जॉस्ट वगैरह के बाद। इंजन को आप जो है काफ़ी ज़्यादा ट्यून कर सकते हैं और बहुत बढ़िया ब्रांड वैल्यू इसकी भी जो है मार्केट में बनी हुई है। और ये भी जो है अपने इंजन्स के लिए, अपने ड्राइविंग डायनामिक्स के लिए फेमस हुई थी और आज भी इसी चीज़ों के लिए फेमस है। अगला ब्रांड भाई इंडिया में बहुत ही कॉमन है, हर दूसरे तीसरे घर में आपको देखने को मिल जाती है। जी गाइस, मैं बात कर रहा हूँ suzuki की, जो कि इंडिया में maruti suzuki के नाम से देखने को मिलती है। भाई इंडिया में इसको भले आप टीन कैन का है, टीन का डब्बा का है, सेफ्टी नहीं है, लेकिन जब आप इंटरनेशनली इनके प्रोडक्ट्स देखते हैं, मान लीजिए स्विफ्ट देखते हैं आप, अगर आप इंडियन स्विफ्ट को देखें और इंटरनेशनली स्विफ्ट को देखें तो आपको बहुत मेजर डिफरेंस देखने को मिलेगा। बहुत बढ़िया ड्राइविंग डायनामिक्स, बहुत बढ़िया रॉ परफॉर्मेंस के साथ जो है आपको इंटरनेशनली सेफ्टी के साथ देखने को मिलती है। लेकिन इंडिया में भाई ये थोड़ा बहुत अपने स्टाइल से पैसे कमाते हैं, लेकिन अभी भी अगर आप देखें मारुति के साथ रिलायबिलिटी का जो है नाम बना हुआ है। आज भी सालों साल लोग जो है इसको रन करते हैं। ईजी टू मेंटेन होती है, लो टू मेंटेन होती है। बॉडी पैनल्स में आपको कोई ऐसे गैप्स वगैरह देखने को नहीं मिलते। और अगर आप जो है इंडिया में भी इसकी सेल्स देख ले तो अभी भी जो है भाई 40% के ऊपर जो है मार्केट कैप्चर करके रखा है suzuki ने। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कितना बढ़िया ट्रस्ट आपको इंडिया में भी देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट ब्रांड है भाई मित्सुबिशी। नाइन्टीज में सभी की ड्रीम एसयूवी हुआ करती थी पजेरो, और उसके साथ जो है लैंसर आपको बहुत सारी मूवीज में देखने को मिलती थी। बहुत ही फेमस जो है भाई इसकी लैंसर है। बहुत सारे आपको जो है मेन कैरेक्टर्स जो है लैंसर को ड्राइव करते हुए दिखते थे, और उसका भी जो है मॉडिफिकेशन मार्केट बहुत ही बड़ा था और बहुत ज़्यादा दिखाया भी जाता था इस कल्चर को। तो भाई मित्सुबिशी का भी बहुत तगड़ा ब्रांड नेम है अभी के टाइम पे भी। नेक्स्ट है भाई सुबारू। सुबारू अपने जो है रैली कार्सों के लेके बहुत फेमस है वर्ल्ड वाइड। बहुत ही रॉ परफॉर्मेंस जो है आपको रैली कार्स में इनकी तरफ से देखने को मिलती है। इनकी इम्प्रेसा बहुत ही फेमस है, स्पेशली एक मूवी के सीन में आपको जो है देखने को मिलती है जो कि बहुत ही ज़्यादा वायरल हो गया था, तो आप इससे भी इस कार को पहचान सकते हैं। अगला ब्रांड है भाई अपना इसुजु। जी हाँ, इस इसुजु तो आप जानते ही होंगे, 2018 में इंडिया में आ गया था। उसके बाद जो है इनने बहुत सारी वी क्रॉसेस वगैरह सेल करी, इसका अपग्रेडेड वर्जन भी आ गया। लेकिन अगर आप जो है वर्ल्ड वाइड देखते हैं तो ये जो है अपनी बड़ी गाड़ियों के लिए फेमस है और वहाँ पे रिलायबिलिटी के लिए फेमस है। मतलब बड़े बड़े ट्रक्स जो आपको देखने को मिलेंगे, फिशिंग वैन देखने को मिलेगी, इस प्रकार के मार्केट को ये कैप्चर करके रखे हैं। और आप जो है मोटरसाइकिल मार्केट में भी जाते हैं ना भाई, इसमें आपकी पक्का फेवरेट एक ना एक बाइक निकलने वाली है। जो ब्रांड्स के मैं आपको नाम बता रहा हूँ भाई, number one Kawasaki, second Yamaha, इन दोनों ब्रांड्स को कौन नहीं जानता भाई। H two, H two R, Ninja series बहुत ही फेमस है वर्ल्ड वाइड, और अब जो है इंडिया में भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड जो है कावासाकी की तरफ से बनी हुई है। और यामा तो भाई अपने आप बहुत ही कॉमन है। अगर आप जो है छोटी गाड़ियों से स्टार्ट करें R one five, M T one six से, और आप जो है ऊपर तक चले जाए भाई R one, R six, major upgrades, major technologies को ये लेके आते हैं। और ये भी जो है दोनों ही कंपनी अपनी रॉ परफॉर्मेंस के लिए फेमस है। मूवीज में भी आप देखते हैं तो भाई जब तक पॉल वॉकर था फास्ट एंड फ्यूरियस फ्रेंचाइजी में आप देखेंगे वो सिर्फ जापानीज कार को ही रन करता। आप देख सकते हैं GTR देखने को मिलेगी, लैंसर मिलेगी, इक्लिप्स मिलेगी, सिल्विया मिलेगी, ये सारी बहुत ही फेमस नाइन्टीज़ की कार्स है जिनको काफ़ी हैवीली ट्यून्ड करा जाता था।
और इसीलिए जो भाई मेन कैरेक्टर्स को आपको जो है ऐसी कार्स देखने को मिलती थी। तो भाई इतनी बड़ी इंडस्ट्री फाउंड कैसे हुई? देखो भाई 1950 से लेके 1960s के बीच में जो है मैक्सिमम इनके बड़े बड़े ब्रांड्स जो है फाउंड हो चुके थे और उस 10 साल में भाई इनने जो है जर्मन्स को भी पीछे कर दिया था, जो कि उस टाइम काफ़ी अहेड थे। लेकिन यहाँ पे ये रॉ परफॉर्मेंस से जो है मार्केट कैप्चर कर रहे थे और जर्मन कोई भाई हल्के नहीं है। जर्मन में आपको कुछ ब्रांड्स बताता हूँ, Audi, BMW, Bugatti, Lamborghini, VW, Mercedes, Porsche और ऐसे बहुत सारे ब्रांड्स जो है भाई जर्मन्स की तरफ से आते थे। उस टाइम पे सारे ही ऑलमोस्ट एक्टिव थे, लेकिन उसके बाद भी जो है जापान ने इस टाइम पे इनको पीछे कर दिया था। और इनका जो Golden Era कहा जाता है भाई, वो कहा जाता है नाइनटीन सेवेंटीज़ से लेके 1990 तक, और 1980 से लेके 1990 के बीच में इन्हें लगभग जो है 13 मिलियन कार्स पर ईयर मैन्युफैक्चर करी थी और उसमें से 4 से 5 मिलियन कार्स तो एक्सपोर्ट कर दी थी। मतलब इसका जो है अदर कंट्रीज़ में भी बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ गई थी। इवन अगर आप जो है इंडिया में भी देखेंगे 1984 में जो आपको मारुति 800 और अपनी मारुति वैन देखने को मिली थी, ये भी जापानीज़ कंपनी suzuki द्वारा ही बिल्ड करी गई थी और इंडिया में भी काफ़ी बूम जो है इसका आ गया था। तो भाई इस तरीके से अपनी परफॉर्मेंस और अपनी रॉनेस और रिलायबिलिटी के दम पे इनने पूरा वर्ल्ड वाइड मार्केट कैप्चर कर लिया था। तो भाई ऐसा क्या मिलता था इनके प्रोडक्ट्स में जो लोग भाई बिल्कुल ही दीवाने हो गए थे? भाई देखो यहाँ मिलती थी रॉ हैंडलिंग, मतलब जो आपको हैंड स्टीयरिंग में फील मिलता था ना, वो बहुत ही रॉ मिलता था, बहुत ही अच्छे से जो है आप टायर ग्रिप्स को फील कर पाते थे। उसके बाद जो इंजन है इसको भी आप बहुत तगड़ा फील कर पाते थे और हैवी ट्यून्ड जो है आप इसको कर सकते थे। अगर आप करंटली देखें भाई GTR वगैरह आपको देखने को मिल जाएगी मार्केट में, जो 300-400 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करती थी उस टाइम पे, जिसको ट्यून्ड करके लोग जो है भाई 500, 600, 1000 इवन 2000 हॉर्स पावर तक जो है इसको ले जा सकते थे। और इसका कंपैरिजन कर लेंगे, मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देखा हूँ। बुगाटी शिरॉन तो आपने सुनी होगी, लगभग 1500 हॉर्स पावर जनरेट करती है, बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ को यूज़ करके, बहुत अच्छी ब्रेकिंग के साथ। लेकिन सुप्राज वगैरह जो है भाई, ये आपको GTR वगैरह 2000 हॉर्स पावर मैनुअल गियर के साथ आपको देने के केपेबल थी। इस प्रकार का आप जो है ट्यून कर सकते थे सुपर चार्जर्स और टर्बो चार्जर्स के द्वारा। तो भाई टोटल मैडनेस जो है फैली हुई थी उस टाइम पे, बिल्कुल पावर फिगर्स और जो है साउंड सिस्टम और जो एग्जॉस्ट के साउंड्स है बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए गए थे, बहुत ज़्यादा रॉ परफॉर्मेंस जो है लोगों को देखने मिली थी। और जो इनका बिगेस्ट कॉम्पिटिटर उस टाइम में जर्मन मार्केट था, और जर्मन जो है उस time luxury, auto clutch, automatic gear shifting, इसको जो है ज़्यादा टारगेट कर रहा था।
जो लोगों को पसंद आना कम हो गया, लोग जो है रॉ परफॉर्मेंस को ज़्यादा एंजॉय करने लगे। तो भाई एक कल्चर सा डेवलप हो गया था और उसके बाद जो है एक ड्रिफ्ट कल्चर निकल के आया जिस पे आपको जो है मूवीज़ देखने को मिलती है, या जो आज भी ड्रिफ्ट जो है काफ़ी पॉपुलर है, काफ़ी टफ होता है, उसके लिए कार ट्यून्ड करना भी आपको जो है प्रॉपर जापानीज ही जो है लोग एक्सपर्ट है। और ये जो ड्रिफ्ट कल्चर है ये भी इन्हीं लोगों ने डेवलप किया। तो भाई ऐसा नहीं है कि सब कुछ अच्छा ही अच्छा चलता रहा, अगर अच्छा चलता रहता तो आज भी आपको जो है बहुत ही कॉमनली कार्स मार्केट में देखने को मिलती। लेकिन उसके बाद जो है भाई एमिशन नॉर्म्स काफ़ी टफ होते चले गए, इंटरनेशनली भी और जापान में भी। और उस टाइम जो है पॉल्यूशन थोड़ा था हाई जापान में, तो वहाँ पे इन्हें जो है नॉइज़ को भी कंट्रोल किया, पॉल्यूशन को भी कंट्रोल किया। और ये जो इंजन्स थे बहुत ज़्यादा नॉइजी होते थे, बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन जनरेट करते थे, क्योंकि बड़े-बड़े टर्बोज वगैरह लोग यूज़ करते थे। तो यहाँ पे इसको कंट्रोल करने के लिए धीरे-धीरे इनका जो है मार्केट श्रिंक होते चला गया। लेकिन ऐसा ही नहीं है कम्प्लीटली क्लोज हो गया, लेकिन बहुत ज़्यादा श्रिंक हो गया। लेकिन कुछ मेजर कंपनीज ही उसके बाद सर्वाइव कर पाई, अदर ब्रांड्स जो है थोड़ी सी लो एंड डिमांड पे चली गई थी। इसीलिए जो इनका Golden Era कहा जाता है वो नाइन्टीज़ के अराउंड ही कहा जाता है, क्योंकि उसके बाद जो है एमिशन नॉर्म्स आ गए थे और वो काफ़ी टफ होते हुए चले गए। अगर आप इनका ग्रोथ रेट भी देखते हैं ना टोटल जापानीज कार का, तो देखिए 2000 से लेके 2020 तक इनने जो है माइनस फाइव परसेंट का जो इनका ग्रोथ रेट चल रहा है, मतलब माइनस में चल रहा है। तो इससे आप समझ सकते हैं वो जो डिमांड है जो है इसके बाद 2001 के बाद काफ़ी कम होते हुए चली गई और इनका जो है ग्रोथ रेट भी जो है थोड़ा सा स्लो हो गया। लेकिन इनमें से जो कंपनी सर्वाइव करी थी वो भाई आज भी रूल करती है। जी गाइस, अगर आप toyota को देखें, इनकी लैंड क्रूजर वगैरह भाई तीन-तीन साल की वेटिंग है, बहुत मिनिमल फीचर्स आते हैं, उसके बाद भी भाई वेटिंग बनी हुई है। इंडिया में अगर आप जो है एग्जांपल ले ले फॉर्च्यूनर का, जो कि 50-55 लाख तक पहुंच चुकी है, जिसमें बहुत बेसिक बेसिक फीचर्स भी मिसिंग है जो आपको 10 लाख में मिल जाएंगे, लेकिन लोग अभी भी उसके साइजेस और रिलायबिलिटी की वजह से, इंजन की वजह से ले रहे हैं। तो इस प्रकार की ब्रांड वैल्यू अभी भी बनी है। toyota जो है अभी भी किंग माना जाता है रिलायबिलिटी में, एसयूवीज में। रिसेंटली भाई इनने जो एक मॉडर्न सुप्रा भी अनवील करी थी जो कि ऑटोमेटिक के साथ आई थी। फिर लोगों ने इतनी डिमांड करी कि भाई सुप्रा जो है भाई ऑटोमेटिक के साथ हम नहीं चला सकते, तो उसको जो है मैनुअल गियर के साथ भी लाना पड़ा। तो अभी भी देखो भाई डिमांड बनी हुई है। निसान में आपको GTR देखने को मिल जाती है, होंडास में अकॉर्ड और CRV जैसी देखने को मिल जाती है। तो अभी भी डिमांड बनी हुई है, थोड़ा सा मार्केट स्लो हुआ है, लेकिन देखिए ये चीज़ें वापस आती है। तो अभी भी मेरे को ऐसा लगता है कि ये पूरा मार्केट वापस मैनुअल गियर शिफ्टिंग के साथ जो है जल्दी आपको जापान की तरफ से देखने को मिलेगा। और कुछ भाई फैंस आपको इसके इंडिया में भी देखने को मिलेंगे, जैसे कि एग्जांपल के रूप में आप जॉन अब्राहम को देख सकते हैं, वो निसान की GTR use करते हैं। और आपको जो है इधर उधर इंडिया में कहीं ना कहीं इंपोर्ट करे वाले व्हीकल्स जो है इंडिया में देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि सुप्रास देखने को मिल जाएगी आपको, इक्लिप्स देखने को मिल जाएगी, लैंसर ईवो सीरीज़ जो है आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगी।
काफ़ी रेयर है, लेकिन अभी भी लोग जो है भाई इसके दीवाने हैं और यही कल्चर को भाई अब जो है लाया जा रहा है केरल में। और इस पर एक जो है मैं नेक्स्ट वीडियो जल्दी बनाने वाला हूँ। और अभी तक आपको कैसी लगा मेरा ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो जापानीज़ इंडस्ट्री पे, अगर पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you, bye bye.